नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ Pak Vidhi में। तो आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही स्वादिष्ट गोभी आलू की सब्जी, एकदम नए और आसान तरीके से। तो चलिए फिर सब्जी बनाना शुरू करती हूँ। तो इसके लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक केजी गोभी। गोभी को बढ़िया से धो लेंगे। अब इसको यहाँ से काट कर हटा देंगे और इसको हाथ से इस तरह से सभी फूल तोड़ लेंगे। अब ये जो बाकी का बच गया है इसको चाकू से इस तरह से कट करेंगे और इसको बीच में इस तरह से काट कर छोटा कर देंगे। अब इस डंठल को बढ़िया से इस तरह से छीलेंगे और इसको बीच में इस तरह से काटेंगे। अब इसको छोटा-छोटा टुकड़ा में इस तरह से काट देंगे। अब इसको हल्का इस तरह से सेट कर देंगे और लेंगे गोभी का पत्ता। गोभी के पत्ते को बढ़िया से इस तरह से काटेंगे। तो गोभी के पत्ते को नहीं फेंकेंगे, इसको भी काट कर सब्जी में डाल देंगे। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो देखिए मैं आप लोगों को एक और काट कर दिखाती हूँ। तो डंठल काटने के बाद इसको हाथ से इस तरह से तोड़ लेंगे और इस डंठल को भी इस तरह से काट देंगे और पत्ते को भी बढ़िया से इस तरह से काट कर सब्जी में डाल देंगे। इस तरह से गोभी काटने से गोभी जल्दी गलता नहीं है, ये सब्जी में एकदम खिला रहता है। तो हमने यहाँ पर तीन टमाटर और चार मीडियम साइज के आलू को भी काट करके रख लिए हैं। तो चलिए अब फटाफट से गोभी को फ्राई कर लेते हैं। तो डालेंगे कढ़ाई में तेल। तेल को पहले बढ़िया से गर्म होने देंगे। तो तेल बढ़िया से गर्म हो गया है, अब इसमें गोभी डाल देंगे। तो बढ़िया से इस तरह से गोभी छान कर डाल देंगे। डालने के बाद इसको इस तरह से मिक्स करेंगे। तो इसको बढ़िया से इस तरह से तेल में मिक्स करेंगे और इसको तीन से चार मिनट तक फ्राई करेंगे। तो गोभी को बीच-बीच में इस तरह से चलाते रहेंगे। तो इसको हम मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। तो देखिए अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसको निकाल लेंगे। इसे निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे। तो देखिए हमने गोभी को कितना फ्राई किए हैं। अब इसको साइड में रखेंगे और डालेंगे इसमें आलू। तो हमने आलू को छिलका सहित काट लिए थे। अगर आप आलू छील कर डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। अब आलू को तेल में बढ़िया से मिक्स करेंगे और आलू को भी तीन से चार मिनट तक फ्राई करेंगे। तो इसको बीच-बीच में इस तरह से चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। तो देखिए इसका कलर चेंज हो गया है और ये बढ़िया से फ्राई हो गया है। अब इसको निकाल लेंगे। तो इसे निकाल कर उसी प्लेट में रख लेंगे।
तो देखिए हमने आलू और गोभी को फ्राई कर लिए हैं। अब इसको साइड में रखेंगे। तो चलिए अब फटाफट से सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। तो मैं इसमें थोड़ा सा तेल और डाल रही हूँ। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरा को चटकने देंगे। अब इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ के प्याज और पाँच छः हरी मिर्च को बारीक कट करके। अब इसको बढ़िया से इस तरह से मिला देंगे और इसे हल्का सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। तो ये हल्का सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें डालेंगे टमाटर। अगर आपके पास टमाटर ना हो तो आप टमाटर हटा भी सकते हैं। अब टमाटर को प्याज में बढ़िया से इस तरह से मिक्स करेंगे। अब नमक डालेंगे तो मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ, यानी एक चम्मच नमक। नमक डालने से ये होता है कि टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। अब इसको बढ़िया से इस तरह से मिला देंगे। तो देखिए टमाटर सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें डालेंगे मसाला। तो मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा साबुत धनिया, 10-15 लहसुन की कलियाँ और एक मीडियम साइज़ के प्याज को पीसकर पिसा हुआ मसाला डालने से सब्ज़ी में स्वाद बढ़िया आता है। अब इसको बढ़िया से इस तरह से मिक्स करेंगे और इसको टमाटर के साथ तीन मिनट तक भुनेंगे। तो इसको इस तरह से चलाते हुए भुनेंगे। अब इसमें डालेंगे बचा हुआ मसाला, एक चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना तीखा पसंद हो। अब मसाला को बढ़िया से इस तरह से मिक्स करेंगे। अब लास्ट में डालेंगे गरम मसाला। तो मैं इसमें एक चम्मच गरम मसाला डाल रही हूँ। आप इसके जगह सब्ज़ी मसाला या जो मसाला आपको पसंद हो वो डाल सकते हैं। अब सभी को पाँच मिनट तक भुनेंगे। तो मसाला को चलाते हुए पाँच मिनट तक भुनेंगे। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी ताकि मसाला जले ना। अब पानी को मसाला में बढ़िया से इस तरह से मिला देंगे और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए ये बढ़िया से मसाला पक गया है। अब इसमें गोभी और आलू डाल देंगे। गोभी और आलू डालने के बाद इसको बढ़िया से मसाला में इस तरह से मिक्स करेंगे ताकि गोभी में मसाला अच्छे से मिक्स हो और मसाला के साथ इसे चार मिनट तक भुनेंगे। अब इसको ढक देंगे। इसे ढककर चार मिनट तक पकाएँगे। चार मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएँगे और इसको वापस से चलाएँगे। तो इसको धीरे धीरे बढ़िया से इस तरह से चलाएँगे। इस तरह से सब्ज़ी बनाने से सब्ज़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। अब इसमें पानी डालेंगे तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ और इसे दो मिनट तक पकाएँगे। तो देखिए अब ये उबलने लगा है। अगर आप इसमें पानी नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसको ऐसे भी उबाल कर खा सकते हैं। अब इसमें पानी डाल देंगे। तो मैं इसमें दो बड़ा कटोरी पानी डाल रही हूँ। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं।
अब इसको कलछी से बढ़िया से इस तरह से चला देंगे और इसको प्लेट से ढक देंगे। इसे ढककर सात मिनट तक पकाएँगे। सात मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएँगे और इसको चेक करेंगे। तो देखिए इसमें अभी ग्रेवी बहुत ज़्यादा है। अब इसे तीन मिनट तक और पकाएँगे। तो देखिए अब हमें इसमें ग्रेवी इतना ही रखना है। तो हमारा सब्ज़ी बन गया है। इसे एक बार चेक कर लेंगे। तो इस तरह से आलू लेंगे और इसको दबा कर इस तरह से चेक करेंगे। तो देखिए आलू बढ़िया से पक गया है। अब गैस को बंद कर देंगे। तो लीजिए दोस्तों, आज का हमारा स्वादिष्ट aloo gobhi ki sabzi बनकर तैयार है। आप इसको रोटी, चावल, पूरी पराठे किसी भी चीज़ के साथ खाइए, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो दोस्तों, आज का रेसिपी कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप सभी भी एक बार इस तरह से गोभी आलू का सब्ज़ी बनाकर ज़रूर खाना।